कि दनित समाज अंबेदकर की एक बात को भी मानने कि त्यार नहीं है और जो कह रहा है इस बात को उसको गाली दनी के लिए लोग ढूंड रहे हैं मिशन जो चला रहा है 40 साल से कौन सा मिशन चला की आरेस बीजेपी मजबूत हो गई कोई चमार समाज के लोग कहां लेके जा रहे हैं और क्या सोला साड़ी सोला पर्षेंट लोग सत्ता में कैसे आएंगे जब आपके पास कुछ नहीं आओ इसमें भी तमाम लोग बटे हैं चमार पासी खटी गुबर गुवार लार पैतर पता में कितनी जातिया है कि जो है कि हमें कामरिस को हटाना है कि अब उनसे क्या हम अर्गुमेंट करें हमको सिंग जो सेर सजा दे देगा मैं तो अपने लाइप का बहुत बड़ा हिस्षा दलित लोगों को संधाने में लगाया कि बीजनेस में नोकरी खतम होने वाली है दलिस समाज ने कहाई गदार नंबर वन चंद्राम प्रशाद चमार समाज के लोग बुरा मान जाएंगे अगर आज दलितों में कोई एक ऐस तपका है जो इस सरकार के साथ है और कांगरेश को अपना दुस्मन नंबर वन बता रहा है वो जो है इसको मैं यह कहता हूं कि आज दलित अपने अप्रेशर के पक्ष में संगीत बजा रहा है यह तो अच्छा हुआ कि सारे पासिया और खटी को ज्यादे अंबेतकर बादी नहीं हुए इतिहास अगर आप देखें गुरु रविदास के समय से लेके अब तक तो दलितों के रेसिस्टेंस की नार्टिन्या में जितनी बड़ी घटनाए हुई है वह चमार समाज के नित्रितु में हुई है लोक सभाज चुनाव 2024 काउंट डाउन शुरू विविन राजितिक दल अब चुनावी तयारी में है पटना में तीन तारी को एक बड़ी सभा होनी है खर ये सब तो चलता रहेगा क्या सोचता है शहरी दलित मिडिल क्लास आज चर्चा इसी पिशेपर अब एक सेग्मेंट तो यह है जिन्हें लगता है कि सिक्षा रोजगार स्वास्त का मुद्दा बहुत असली है लेकिन एक सेक्षन ऐसा भी है को कह रहा है कि जब तक प्रधान मंत्री बना लेंगे तो उसके बाद एकदम चुबान उरन चुब की तरह दलितों की सारी समस्य आएं खतम हो जाएगी क्या है पॉस्बिटी इस चुनाव के बाद कौन आएगा तो क्या इस्तिती होगी क्या होगा मुद्दे क्या हम सब मुद्दों को लेकर चिंतित हैं इसी बिशेफ पर दोस्तों रतनलाल बोलना हूँ और आप देख रहे हैं मिटकर नाम है दलित चिं समाज सिर्फ जो है बीजेपी और कॉंग्रेस को प्रधान मंत्री बनाने के लिए पैदा हुआ है अपने प्रधान मंत्री नहीं बना सकता है क्या आप हर समय अड़कात रहते हैं डाक्टर रतनलाल सहाब जो पिछले करीब तीन-चार हक्तों से मैं अपनी किताब खत्म कर र इंडियं जो करता हों मैं इस कनक्लूजन पर पहुंचा हूं कि दलितों का यह चल रहा है का सब्सक्राइड क्लास बना दलित मिल सहरी दलित का हम और क्लमीन दलित का गॉल्डन डेज चल रहा है अच्छा है हिंसा तो बर रही पिठाए तो लग रहे हैं यही यही निसानी है जब तब ब्लैक गुलाम थे अमेरिका में उन पर कोई एक इस्टोन नहीं फेक सेता था क्योंकि कोई उनका मालिक था वो गन लेकर आ जाता था जब ब्लैक फ्री हुए तब ब्लैक की लिंचिंग शुरू हुए राइट हमारे बच्पन में एक लाठी से जमिदार पूरी तलि तो यह डार्क यूग इसले चल रहा है कि वैसे तो मध्य जूग को डार्क यूग करते हैं जो प्री इंडेश्टलाइजेशन पीरिएड है हम समझते हैं पांचवी सताब्दिक के बाद से पंधरावी या चौदे वी सताब्दिक रहा हुए डार्क यूग का जो नेत्रित कारी तपका है जैसे कि दलितों में बहुत सारे ग्रूप्स हैं पासी है खटीक है वालमिकी है धोबी है यह ढूलमूल करेक्टर वाले हैं यह कोई सत्ता से वैचारिक या आडियोलोजिकल चैरेज नहीं करते हैं जिदर रासा मिल जाएगा जहां मौका मिल कर लेते हैं इतिहास अगर आप देखें गुरु रविदास के समय से लेके अब तक तो दलितों के रेसिस्टेंस की नार्टिया में जितनी बड़ी घटनाए हुई है वह चमार समाज के नेत्रितुमें हुई है और फ्रांट पर रहा है ना हमेशा है जितनी भी गरीभी हो च जितनी बनती हैं तो चमार समाज को अंग्रेजों ने भी पहचाना तो उन्होंने चमार रेजमेंट बनाया हिटलर की जो के समर्थन वाली सेना जापान इंपिरियल आर्मी जब इंडिया में बढ़ रही थी तो चमार रेजमेंट ने उसको जो है नागालेंड में जो है जा पीजेपी के गीत का रहा है जो रेसिस्टन्स का था ऐसे मिलेशन हो रहा है क्या उसका एक सब्के का मतलब कि अब एक क्या बताओं चमार समाज के लोग बुरा मान जाएंगे अभी मैं आजमगर गया था तो एक दिपचन मास्टर शाहब हैं उनकी एज एक टीटू या एट ही मिल जाएगी तो अपना नाम रेइश्टर का है 15 दिन के भीतर उनके हां पोस्टिंग के लिए एक स्कूल बताया गया जहां परके ज्वाइंग के और उन्होंने तुरंद उनको च्छा महने के लिए ट्रेनिंग पर भेंज दिया और वो टीचर हो के आए और उनका बेटा भी दुर्भाग दिवत उसकी देथों के लिगरी कालेज का लेकिरर था अकपरपूर में और बहुत उन्होंने आम अपने घर के सामने साथा आम के पेड़ लगवा दिये हैं खेत बाद में बहुत जबरदस परस्नाल्टी हैं तो वो बता रहे थे कि यह जो है बाबू धू दलितों को जाब देती थी आज धूड धूड करके डिपार्टमेंट से दलितों की नोकरियां समात्त हो रही हैं फिर भी चमार सम यह तो अच्छा हुआ कि सारे पासिया और खटी को जारे अम्बेतकरबादी नहीं हुए क्योंकि वो ताली तो नहीं बजाते यह कौन सक्प पिरड चल ला है अम्रितकाल चल रहा है उसकी ताली तो नहीं बजा रहा है यह तो पासिया कहीं कि इसका क्यों करेक्टर नहीं छोड़ो चमार समाथ का जो एक बहुत पढ़ा लिखाता है वो बोड़ ला है कि जिसने उसको नौकरी दिलवाया था जिस जमाने में नौकरी म में है और बहुत हमें अप्रिशेट भी करता रहा पहले वो जब प्रधान मंत्री जी ने बिहार के बड़े सामाजिक सुधारक पॉल्टिशन को भारत रतन दिया करपुरी जी को हां का प्रशाद जी देखा आपने ना मैं क्यों कहता हूं कि कांग्रेस बहुत गंदी पार् अरे महराज करपुरी ठागुर को दिया नहीं दिया क्या लेना देना है आपका इससे इंपावर्ड मैं सूचता इसके पास आठ पैर हैं बार हाथ हैं पांच्छा मू हैं अम बेतकर बाइत का पूरा ठेका ले रखा है चमार समाज के लोग बुरा मां जाएंगे अगर आज दलितों में कोई एक ऐसा तपका है जो इस सरकार के साथ है और कांगरेश को अपना दुस्मन नंबर वन बता रहा है वो जो है इसको मैं यह कहता हूं कि आज दलित अपने अप्रेशर के पक्ष में संगीत बजा रहा है जीरो बैलेंस पर एडमिशन खतम इंजिनिरिंग साल विज्यापन आते थे पर्फॉरेट शेक्टर में इसके कहीं कोई दिखा रहा है को मुझे बता दे मैं अपनी बातें बिड्रा कर लूँगा प्राइमरी स्कूल बंद हो रहे हैं सबसे बड़ा दलितों का अगर नोकरी कहीं है संक्या के हिसाब से प्राइमरी स्कूल में प्राइमरी स्कूल दूसमें नहीं है तो दस साल से कॉंग्रेस पावर में नहीं है शत्रू नंबर टू पावर में है इनसे अधिकार लेने चाहिए था ना या कार्ण फेसबूब पढ़ा था एक जे चीदे में और गधे में गधे में कुछ्छ तर्ख हो गया और गधा बहुत बेवकूत की तर्ख की बाते कर रहा था कुछ आसमान निचे है पासमान नीचे है कुछ इससे कर रहा था तो राजा के पास बात कि शेर के पास तो उसने चीता की बात को भी सुना और गदे की बात को भी उसने का गधा आप जान रहें कि यह जुट बोला है कि गधा है कि इशलिए तुमसे दी रिए रिरे है क्जिणे कूपर कर रहे तो तो आपके समाज का एक तपका तो अपने बरबादी के गुण गा रहा है और बोल रहा है जो जिसने हमारे मेडिल क्लास को खड़ा किया था वो हमारा दूसमन नंबर वन है जो सप्टा में उसने कहा फिर जो बारा पैरोगाराम वितकरबादी है कि जो है हमें कहारेश को हताना कॉर्स है कहां कि हटाना है अब उन से क्या हम अर्गुमेंट करें कि हमको सिंग जो सेर सजा दे देगा इस्तिति यह हो गए डाक्टर साहब आप मैं तो अपने लाइप को बहुत बड़ा हिस्टा दलित लोगों को संधाने में लगाया कि बीजनेस में नोकरी खतम होने वाली ह दलि समाज ने कहा है गदार नंबर वन चंद्र माम प्रसाद अरे जब जगीवन राम को नहीं समाज ने चोड़ा दो आप कौन है आप कुछ लोग बोलते हैं उसमें में पड़ता हूं आप गदार हैं आप कांग्रेस के एजेंट हैं अरे मुझे को यह बोले कांग्रेस के माम प्रसाद जी मैं ने खा, मैं खाओंगा धन्की सो मच यह तो कंप्रिमेंट है क्योंकि मेरे घर में इतने लोग नोकरी मेरे ब्रदर सिख्टी नहीं जब दरवगा बने डाइरेक्ट तो लोग देखने आते थे अरी एक पासी दरवगा हो गया है कितना लंमा है लोग बो character कर रहा है कि की जो है यह हमारा दूस्मन नंबर खत्म मजऄ उर्धी को कि राजनेतिक शेतना था अगया भू मैं मेरे अमेरिकıld करहा है कि हमारा President होगा हम सकता भूझ सिल करेंग दी जंगल वरा जानवर है वही बुलेगा जिसके वज़े से चीता को सजा हो गई तो अभी मैं धमाका करने वाला हूं मार्च में तो यह जो डार के चल रहा है तो पहले तो आप अपने समाज को यह बताईए कि अपना दुस्मन पहचान ना सिखो तो अब रासता आ रहे हैं सब्सक्राइब करें तो यह बने सरोक रहे हैं यह बात बोले थे कि दसवी क्लास का बच्चा भी बता देगा राजसता आती है तो बहुत सारे काम स्मूथ हो जाता है लेकिन राजसता आएगा कैसे इसका फर्मूला नहीं बता रहा है यह तो आप यह देखिए ना यह जो ज प्रश्टा में गधे में हमसे कई लोग कहते हैं बड़े गर्व साथ के साथ जैसे लगता कि चंधाम प्राइब को कुछ मावु में नहीं चंधाम प्राइब कर साइंटिस्ट है न बाइट रेनिंग सब्सक्राइब कर देखने लिए अरे 16.5 परशेंट लोग सब्सक्राइब कैसे आएंगे जब आपके पास कुछ नहीं आओ इसमें भी तमाम लोग बटे हैं चमार पासी खटी गुबर गुवार वार पैतर पताने किदमी जाती हैं तो अब कैसे सब्सक्राइब करेंगे कैसे दोसो त्यत्तर सीटे लाएंगे आप पचास लें चोड़िया न दोसो त्याइब कांफिडेंट नहीं है 27 पार्टियों के साथ कि उसके पास मेजोर्टी मिलेगी तमाम तरह-तरह के काम कर रहे हैं कांगरे सो कांफिडेंस नहीं आ रहा है कि वह अकेले सत्ता बना लेंगे तो दलित की कांछे पार्टी है रपी आई बना लेगी अकेले अब सकता है या अब उत्तर प्रदेश के वहां तर पुलिटकल चर्णि बहुत जादा है वहीं से हो सकता है कुछ महावल बने इसलिए मैंने कहा इसको मैंने इसको गुष्य में नहीं कहा है इसको मैं किसी कुछ नहीं होने वाला है उशि को एक बहुँ और जो छडिया मार रहा है जो लटिया मार रहा है आम दो फाल पहला से कहा रहा है कि यह जो अमरit काल चल रहा है विज़काल है तो चारों सरब लोगों को गोली मार दे रहे हैं 20 नंबर का एक गिजाम है 24 न routing नंबर देक्र के पिछली कांगरे सरकार्जी में दार है जो हां पर कितने 200 साल से आप बताईए कि जो चेतना बता रहा है ना अरे बहुत डेंजर साब अभी जो बुक इस्टाल लगा था हमसे प्रिहार जी हैंबारे अच्छे दोस्त जैपुरवाले अरे इतनी किताबे पिशाद जी देखिए कितनी किताबे अपने लोग लिखने हैं सबसे दिख लिट्रेचर पढ़ने का धलितों में सवक है बिल्कुर सही है आप पढ़के देखिए तो लिखने वाले काउन लोग हैं यह जो बुक्स लिट्रेचर आ रहा है कभी इस पर क्रिटिकल कमेंटरी होने चाहिए कि नहीं कि जो लिख रहे हैं उनकी लिखने की विद्ध कितनी है और जो पढ़र रहे हैं उसमें वह क्या पढ़र रहा है कैं साय विंशी पमें गाल कर ने में इंग्लिस एज दलित गॉडड़ेश की आईडिया आईडिया और एक अभी नई आईडिया 15 साल बाद 15 साल लगे मुझे एक नई आईडिया पॉडूस करने में तो जिसका मैं जो है अनॉंस्में करूंगा मार्च में यह यह जो किताबे लोग लिख रहे हैं इसमें क्या में क्या कांव फ्यूशर एक डीलेश क कि दरि जब फिल्का विश्कार उब तौर अद्धिक्र उग्या अदियों तो प्ल्स्सक्राइब का अजय पर युवैप बद्सट पर इंदया है च्नाविख आएं इंदेंग सलाबिया गढौस करूंद्धियाает जया वैया बद्धि पदल गया जो दनित इंटिलेक्ट्ट्वल्स जो किताबें लिख रहे हैं उसमें क्या लिखा आए पड़के तो कोई बताए मुझे कि दोहजार लिखे जा रहे हैं लिखे जा रहे हैं सब शुरू करते हैं बाबा साहब को बैल गारी से उतार दिया गया वेटिंग फॉर वीजा पानी नहीं नहीं दिया गया वहां से और बढ़ोदासे अरे सबी लुग यहीं बात कर रहे हैं नया क्या है इसमें आट जो ब्कभर है है जो डलितों के डारक एज को और नीहांकी पढ़ने की लिखने की यक्या प्रश्चार नोबेल पुरस्कार भी हमारा एक लक्ष होना चाहिए कोई पूछ रहा है फिजिक्स पर कब जा करो मैथमेटिक्स पर कब जा करो राज सत्ता जब आ जाएगी सरकार जब बन जाएगी तो ओवरनाइट अमत्राइट तो आई थी वहां पर भीहार में शामाजीक आपका प्रदेश है आपके यहां भी तो आई थी तो सुनिए तो हमारे महाला उभेर मत खोली आप यह आपके जो सत्ता आई थी तो राजनी के समाजबाद के और के सबसे बड़े जो थिंकर थे लालू प्राद्यादो जी उन्होंने एक नया आविसकार किया उसके पहले र भैंश पर लिखो कखगगः सिर्फ इतना चिंतन हो पाया फिर उहां पर ओवीशी काही सासंद्रा भिहार में क्या नई चीज बनी बताईये तो शाहब राजनितिक चेतना है समाजिक चेतना है और इसलिए बाबा साफ को उन्होंने कहा था न कहीं मैं पढ़ा नहीं हूँ भूंड रहा हूं कहां कहां मिली नहीं रहारा एक इस बीच्छे मिशन को आगे मत ले जा सकते हो तो पीछे मत करना उन्हें अपनी लोगों पर संका थी उसी समय है इसलिए बढिया है कि इसलिए चमार खटी लोग यादी जो है अम्भेट्क बादी नहीं बने सिरjak नुक्सानác नहीं कर रहे हैं बाबाप आपिर शाप केМिशन को फीछ तो नहीं खीच रहे हैं और जो अंगरेज़ों को भी जूटा साबित कर दिया आपके समाज में चमार रेजिमेंट के लोग जो है चपांग इंपरियल आरली के छक्के छुड़ा दिये को हिमा में मैं हो क्या हूं तो आज का लोग अंबेट करवादी है कि नहीं कौन कोई चमार समाज के लो कहां लेके जा रहे हैं मिर्शन प सब्सक्राइब नहीं है तो आप सर्टिफिकेट ले जाए क्लास से करेक्टर सब्सक्राइब बन वाले प्रिंस्पल से जिले के पुस्त मास्टर को जमा कर दीजिए और जिस दिन आपकी उम्र हो गई उस दिन अपॉइंट में रिट आ जाता था पत्का हां वह तुम आने द अप्डलिश समाथ यह दार्क एज को और डार कर रहा है यह बताए चंद्रभान जी जो राजनितिक चेतना यह राजनितिक चेतना का मतलब एलक्षन लगना खाली नहीं होता है उस चीजों को समझना भी होता है तो तो क्या यह रूलींग एलीट बीजेपी इस यह समझ गय इस पर प्रफ्षर साब एक आपको अलग से एपीशोड करना होगा जितनी एक जाती की पार्टियां है तो अपने जातियों में इन्होंने ऐसा यह एक मेसेज दिया है वह सभी लोग तो अमीर नहीं हो सकते हम एक तो हमारा आदमी एक राजभर तो है बना एक जो है जो है ज महाजी जी मैं इतने तारीफ किया नितीष अदर को की नितीष कुमार को भी इतना तारीफ किया की एक मुसहर को चीफ मिस्टर सत्ता देना इतिहास के बहुत बड़ी बात है तो माजी शहाब की जिम्यदारी थी कि मुसहर सभाज के लिए इसके Специal स्कालर्शी और एज्यूकेशन का पैकेज लाएं मुसाहर बस्ती में जो है इंग्लिश ठीचर्स निवक कर दें जो भी कर सकते थे खुल दें बढ़ी हासा हां होस्टर खोल दें कुछ भी कर दें कद्या क्या अरे लालू जी यह जो है बुलायम जी आहिरों के लिए ही आर्मी अर्मी ताइब का इस्कूल खोल देते हैं अहिर एजिमेंटी स्कूल हां अहिर श्कूल और उसमें कायस्तों को तीचा रख देते हैं तो कुछ तो अहिर सहूर ओकर के साथ पैदा होते हैं इंग्लिश बोलने वाला श्ताइलिश आदमी जिस समाद में लाखों लाख लोग टाइटा एंग्लीश बोले तो यह जो डवित समाज जो डवित चेतना की बाद मैं तो समझता हूं कि उल्टा दिशा अमें जा रहा है अरे चेतना तो अमभेत कर भाबा साहब के विचारों के जिरुध एक शड्यंतर है एक विद्रों सब्सक्राइब क्या लिखा जा रहा है क्या प्रहाइब कौन सा मिशन चला रहा है चालीस साल से कौन सा मिशन चला कि सबसे बड़ी सामाजीक बुराई कांग्रेस इसको खतम करना एकदम जरूरी है तो बीजेपी अपना मुश्कराती रही कि खुद इनके सासन के बेनफिशेरी कह रहे हैं कि जिसने हमको फैदा दिया हो हमारा दुसमन नमर वहना तो हमें क्या करना है तो उन्हों ने इसको अपने सासन को अमसे कही लोग कर रहे हैं अगर दलिस समाज में चीतना नहीं होती तो जो दो अपरेल का इतना बड़ा क्रांथी कैसे होा होता है अम यह लपेड तो यह CST कानून को जो त्यड़ा मेड़ा कर दो तब यह रोध पड़ी तो अब यह समाज में मैं तो नहीं कर सकता आर्गुमेंट मुझे सजा हो जाएगी फिर भी तरह मजा भी लीजे सजा कर आप क्या बच्चा मतलब अपनी अर्य आप छोड़िये समाज की बा सब कांग्रेस के जमाने में हुआ तो उसमें से तो एंपी बनना चाह रहे है न कुछ लोग हां तो यही यह है एक सोचना कि हम पार्लेमेंट में पहुंचते ही ओवरनाइट बदल देंगे हम बदल देंगे और हम बल्वान होगे और दली समार यह इस बात को मानता है आप ज दलितों के ओजीफे को कितना डेमेच किया है फिर भी उषी पार्टी में कोई दलित कोई बन गया डागया तो इसके पास भी लग रहती है और लोग बनना चाहते हैं वैसे एजन्डा नहीं है एजन्डा तो यह है कि भस कांग्रेस खतम करो जो नहीं है अदिक्षान नहीं है तो यह बता यह जो लोग PM-CM ख़ाप देख रहे हैं जो पार्टी संगठन जो भी उनके पास कोई ब्लूप्रिट एजेंडा है अरे अंधकार जुग में दलित इतना अंधेरा हो गया है कि एक दलित दुसरे दलित की आंख को निकाल रहा है निचोड छीन रहा है भाई भाई को हेल्प नहीं कर रहा है दिका सकता हूं रिचर्ज करके एविटेंज करके बड़ा हेलSi मेरी कुषे पेटे को छोड़ दा रहा है मले संबबोर भाई एक किसी शहाँ आपने किषी परिवार को या व्यटी को दुर्दिन में छोड़ देatarक है वो अपनी अपनी पत्मिंदी खोड़देते हैं वह वेस्टर 22 प plano है must अमने फशन आदेह में तो जो इसा इस ब भर दिया है वह बर भर दिया है वन बाई वन अधिकार मिले हैं बाबा साहब दोरा आम लोगों को फिरीशी इसकालों सी गवर्मेंट में जाब केवल पूने पैक से उस सरकारी जो परलेमेंट और असंब्ली में मिला था वन बाई वन उनका देखिए जो है ग्रिवांशी आफ हूं ढूंड रहे हैं यह यह जो है घ्राल है कांग्रेस पाजिटी की अरे एक सिस्टम क्या मवाद्ट रहे हैं एक सिस्टम ऐसा था कि हर अप्रेल या में में वेकेंशी निकलती थी इस्पेशल रेक्रूट्मेंट ड्राइब होते थे इंद्रा गांदी जी ने चला यहां टाटा की भी विकेंशी इन कलती थी तो उसमें श्रीडूल का श्रीडूल ट्राइब के लिए कुछ रहता था ध्यान आपको नहीं टाटा का नहीं था लेकिन शायद कुछ इस्तरह से था क्योंकि टाटा जो है जो यूपीएसी की लिस्ट बनती थी विजाई कंडिडेट्स की तो उसके नीचे जो सेलेक्शन से कुछ नंबरों से मिस्स कर जाते थे उनको बुला लेता था तो उनको टाटा सर्विशेज करके सिस्टेम उनक्या है उनको बुलाते थे शिकुर्वास को लेते थे या नहीं लेते थे हम इसका कंफरम करना होगा कुछ मुझे याद आ रहा ी पाक्तिस की चेतना में बात चली जाय कि हम इनका कोई भी फायदा करेंगे अभी में लिखा हुआ ने बाबा साब का तो आप कहा जा रहा है अब नोकरिकों जा रहा है तो जिस तरह के लोगों के हाथ में गाड़ी की स्टेरिंग होगी तो उसी साब से इकालियां चलेगी ने अगर किसेश कहा दीजे कि भाई यह तो बात सही करें तो क्या समिधान में यह लिखा है कि हमारे पास एक पब्लिक शेक्टर होना चाहिए नहीं तो वो तो स्टेट पॉलिशी विजन का सवाल है ना तो डाक्टर में मनिफेस्टों में लिखा है जहां प्राइवेट सेक्टर के जरूरा तो करेंगे चप्राइवाएट सेक्टर करेंगे जहां सरकाली सेक्टर करेंगे नहरु में state socialism type का मोडल है अटि कितने बैमान है अपने लोग और नहरु और अंवयक्तर साथ मैड कर चाय पीते थे और लांच करते थे किताब लिखा है कि बाबा साहब और जवाला नेहरू हैंड सेख भी करते थे मिटन के दरान बाबुजी भी घुते थे लोग चाय पीते थे केविनेंट मिटन के बाद लंच करते थे अविसमाज लगों ने इसलिए यह को भी मालूम है कि अगर हम इनके लिए कुछ कर देंगे तो हमें भी गाली देंगे तो यह डार्क चल रहा है डार्क एज में दलित समाज इस डार्क एज के लाने वालों के साथ भागिदार हो गए है जिसको मित्र मानता है वह सबसे बड़ा शत्रु यह पता है जिसने भी दली समाज का है दली समाज जो हुशको गाली दता है खास तरशे आप वाला समाज जो जो जब जाद लाब उसी को मिला संख्या ज्यादा थी पढ़ने लिखने में थुरा पहले शिरू नहीं तो देखे हम पूरे इंडिया में घूमे है एक समय हम चार कालम लिखते थे एक महने में जिस उप जातियों ने शिरूर कास्ट में अंबेदकर का फोटो अपने घर में लगाया उसी का विकास जादे हुआ है अंधर प्रदेश में एक जाती है कम्मा कर सकते हैं कि इनकी तुल्ला कर सक तो वहां पर जब भी मेरा कालम था तेल्गुडेली वारता में तो जहां जहां भी समयार होता था तो मादिगा लोग भी आ रहे हैं मादिगा इस इकुबलेंट तो बाबु जी की एक फोटो एक लगती थी फोटो एक अंबेदकर की जो मादिगा जहें भुट भुरी इस्थिति दिया बहुत अत्याचारून पर होता है मादिगा समाज का समाज आगे नहीं बढ़ पाया क्योंकि उसने अंबेदकर की ओफोटो वाली तस्वीर नहीं लगाया इसमें तस्वीर नहीं लगाया जिसमें सिख्षित बनो संगठी पाशी हर लेबल पर चमार समाज से आगे थे लैंड होल्डिंग ब्रामणिंग कि यहां आता था पूजा पाट कराने चमार तो एक दम ही वहिस्कृत थे पर उन्होंने अंबेदकर को अपनाया उनकी फोटो लाकर लगा लिया तो एजुकेशन का पता नहीं नौर्थ इंड सबसे पहले कैस जो आया श्रुल कास की सब कमुनिटीज में वालमिटी जो हॉस्पिटल्स में नगर निगम में लगे चाहे आजमकोडो चाहे देलही फिर खटीक यह बहुत पहले ही प्रशाय में आगे थे मेत और फ्रूट फ्रूट मीट और बेजटेबूल्स इनके पास आया और धोबी समाज सहरों में सबसे पहले इंका माइगरेशन हुआ हॉस्पिटल्स की कपड़े दुलने का और तमाम जो है प्रेश जगा जगा करते थे जिन दलित उपजातियों में सबसे पहले कैस आया वह पिछड क्योंगे उसका एक ही कारण है कि इन्होंने अंबेद बदला आपका समाज चमार समाज ले रहा है कि ठोड़ो किसने किसने हमारा फायदा किया है उसी ने हमको सत्ता कप्रकभजा होने से इसका कारण यह है कि जो जो इसका कारण UPSC है कि यूपीए सी यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन इसने जो डलितों में जादे टैलेंटेट थे एक्स्पोजर था इनको वह आईएस आईपीएस और इंकम टेस्ट कमिशनर बनके चले गए जो सेकेंड वाले थे उनके नीचे तो वह डाक्टर इंजिनियर बन गए इंस्पक्टर होगरistemण नो में इश्पक्टर होगर हो गए फ़ाद थे इंस्पक्टर गए लुगरे हो गए लुगरे हो गयए मिफ्त वाले थे बाबगे श्ट वाले थे चप्रासी होगए इस डलितों के भीतर इस नर्शें में जो अब सय थे हैले हो गया जै निठा बन ग नहीं नहीं फिट बैट पाया जिसको आप और हम अपने घर चाय पर नहीं बुलाना चाहेंगे इस लाइक है वह उसका कपड़ा उसके जूते जैसे पालिस से इंकी दुस्मनी हो पालिस कभी नहीं करेंगे हम सूट कभी नहीं पानेंगे पैसा है तो भी हैट लगाना तो यह यह बहुत यह पता नहीं क्यों करते थे अंग्रेजों के घुलाम थे मान शिक्ता में देखे एक एक होता है सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करते हैं तो कहीं ने कहीं दलित समाज में अंवेतकर का हैट अभी शुकारे नहीं हुआ है चलिए तो चंद्रफान प्रसाद हैं और इनका इनकी नाराजगी समझे आप खलियुग डार्क एज ऑफ अर्वन दलित मिडल क्लास और रूरल दलित पर हम नेक्स टाइम बात करेंगे एक एक लाइन जोड़ देता हूं जो मैंने रिसर्च किया है एक अमेरिकन इनुरस्टी के लिए दलित महलों में आजमगण में काफी के पाउच बिक रहे हैं देख है और क्या शेहरी दलित मिडिल क्लास सिकुर जाएगा या खत्व होने के कगार पर आएगा सिर्फ सी एम प्यम बनाने से आपको भला होगा बनेगा कैसे यह देखिए बच्चा भी कह देगा कि राज सत्ता से परिवर्तन होता है लेकिन बनेंगे कैसे इसका फॉर्मूला अ जा रहा है जो भी ताव भी जा रहा है लेकिन वो ज्याधा पॉलेटिक्स में ज्यादा इंट्रेस्टेटेट् के अजंडा सेटिंग में इंट्रेस्टेट नहीं शुक्रिया देखते रहे हैं अंब्ड के नमा